दोस्तों, मुंशी प्रेमचंद जी एक ऐसे प्रतिभाशाली इंसान थे जिन्होंने हिंदी भाषा को एक नई पहचान दी। इन्होंने अपने लेखन से लोगों के मन में जागरूकता जगाई। अपनी अंतिम सांस तक उपन्यास लिखते रहे। तो आइए सुनते हैं एक महान साहित्यकार, नाटककार, उपन्यासकार जैसे बहुमुखी प्रतिभा रखने वाले मुंशी प्रेमचंद की एक बहुत ही अच्छी कहानी। इस कहानी का नाम है प्रतिशोध। कहानी शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए डेली ऐसी ही सुंदर सुंदर और मनोहर कहानियाँ लेकर आती रहती हूँ। चलिए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। माया अपने तिमंजिले मकान की छत पर खड़ी सड़क की ओर उद्विग्न और अधीर आंखों से ताक रही थी और सोच रही थी, वो अब तक आए क्यों नहीं, कहाँ देर लगाई, इसी गाड़ी से आने को लिखा था, गाड़ी तो आ गई होगी, स्टेशन से मुसाफिर चले आ रहे हैं, इस वक्त तो कोई दूसरी गाड़ी नहीं आती, शायद असबाब वगैरह रखने में देर हुई, यार दोस्त स्टेशन पर बधाई देने के लिए पहुंच गए हों, उनसे फुर्सत मिलेगी तब घर की सुध आएगी। उनकी जगह मैं होती तो सीधे घर आती, दोस्तों से कह देती, जनाब इस वक्त मुझे माफ़ कीजिए, फिर मिलिएगा। मगर दोस्तों में तो उनकी जान बसती है। मिस्टर व्यास लखनऊ के नौजवान मगर अत्यंत प्रतिष्ठित बैरिस्टरों में से हैं। तीन महीनों से वो एक राजनीतिक मुकदमे की पैरवी करने के लिए सरकार की ओर से लाहौर गए हुए हैं। उन्होंने माया को लिखा था, जीत हो गई है, पहली तारीख को मैं शाम की मेल में ज़रूर पहुंचूंगा। आज वही शाम है। माया ने आज सारा दिन तैयारियों में बिताया, सारा मकान धुलवाया, कमरों की सजावट के सामान साफ कराए, मोटर धुलवाई। ये तीन महीने उसने तपस्या के काटे थे, मगर अब तक मिस्टर व्यास नहीं आए। उनकी छोटी बच्ची तिलोत्तमा आकर उसके पैरों में चिमट गई और बोली, अम्मा बाबूजी कब आएंगे? माया ने उसे गोद में उठा लिया और चूम कर बोली, आते ही होंगे बेटी, गाड़ी तो कब की आ गई। तिलोत्तमा बोली, मेरे लिए अच्छी गुड़िया लाते होंगे। माया ने कुछ जवाब न दिया। इंतजार अब गुस्से में बदलता जाता था। वो सोच रही थी, जिस तरह मुझे हजरत परेशान कर रहे हैं उसी तरह मैं भी उनको परेशान करूंगी। घंटे भर तक बोलूंगी ही नहीं। आकर स्टेशन पर बैठे हुए हैं, जलाने में उन्हें मज़ा आता है, ये तो उनकी पुरानी आदत है। दिल को क्या करूं? नहीं जी तो यही चाहता है जैसे वो मुझसे बेरुखी दिखलाते हैं उसी तरह मैं भी उनकी बात न पूछूं।
एकाएक एक नौकर ने ऊपर आकर कहा, बहू जी, लाहौर से ये तार आया है। माया अंदर ही अंदर जल उठी। उसे ऐसा मालूम हुआ कि जैसे बड़े जोर की हरारत हो गई हो। बरबस ख्याल आया, सिवाय इसके और क्या लिखा होगा कि इस गाड़ी से ना आ सकूँगा, तार दे देना कौन मुश्किल है। मैं भी क्यों ना तार दे दूं कि मैं एक महीने के लिए मायके जा रही हूँ। नौकर से कहा, तार ले जाकर कमरे में मेज पर रख दो। मगर फिर कुछ सोचकर उसने लिफाफा ले लिया और खोला ही था कि कागज हाथ से छूटकर गिर पड़ा। लिखा था, मिस्टर व्यास को आज दस बजे रात किसी बदमाश ने कत्ल कर दिया। कई महीने बीत गए, मगर खूनी का अब तक पता नहीं चला। खुफिया पुलिस के अनुभवी लोग उसका सुराग लगाने की फिक्र में परेशान हैं। खूनी को गिरफ्तार करा देने वाले को बीस हजार रुपये इनाम दिए जाने का ऐलान किया गया है, मगर कोई नतीजा नहीं। जिस होटल में मिस्टर व्यास ठहरे थे उसी में एक महीने से माया ठहरी हुई है। उस कमरे से उसे प्यार सा हो गया है। उसकी सूरत इतनी बदल गई है कि अब उसे पहचानना मुश्किल है। मगर उसके चेहरे पर बेकसी या दर्द का पीलापन नहीं, बल्कि क्रोध की गर्मी दिखाई पड़ती है। उसकी नशीली आंखों में अब खून की प्यास है और प्रतिशोध की लपट। उसके शरीर का एक एक कण प्रतिशोध की आग से जला जा रहा है। अब यही उसके जीवन का ध्येय, यही उसकी सबसे बड़ी अभिलाषा है। उसके प्रेम की सारी निधि अब यही प्रतिशोध का आवेग है। जिस पापी ने उसके जीवन का सर्वनाश कर दिया, उसे अपने सामने तड़पते देखकर ही उसकी आंखें ठंडी होंगी। खुफिया पुलिस भय और लोभ, जांच और पड़ताल से काम ले रही है, मगर माया ने अपने लक्ष्य पर पहुंचने के लिए एक दूसरा ही रास्ता अपनाया। मिस्टर व्यास को प्रेत विद्या से लगाव था। उनकी संगति में माया ने कुछ आरंभिक अभ्यास किया था। उस वक्त उसके लिए एक मनोरंजन था, मगर अब यही उसके जीवन का संबल था। वो रोजाना तिलोत्तमा पर अमल करती और रोज ब रोज अभ्यास बढ़ाती जाती थी। वो उसी दिन का इंतजार कर रही थी जब अपने पति की आत्मा को बुलाकर उससे खूनी का सुराग लगा सकेगी। वो बड़ी लगन से, बड़ी एकाग्र चित्तता से अपने काम में व्यस्त थी। रात के दस बज गए थे। माया ने कमरे को अंधेरा कर दिया था और तिलोत्तमा पर अभ्यास कर रही थी। एकाएक उसे ऐसा मालूम हुआ कि कमरे में कोई दिव्य व्यक्तित्व आया है। बुझते हुए दीपक की अंतिम झलक की तरह एक रोशनी नजर आई। माया ने पूछा, आप कौन हैं? तिलोत्तमा ने हंसकर कहा, तुम मुझे नहीं पहचानती? मैं ही तुम्हारा मनमोहन हूँ, जो दुनिया में मिस्टर व्यास के नाम से मशहूर था।
आप खूब आए, मैं आपसे खूनी का नाम पूछना चाहती हूँ। उसका नाम ईश्वर दास है। कहाँ रहता है? शाहजहाँपुर। माया ने मोहल्ले का नाम, मकान का नंबर, सूरत, शक्ल सब कुछ विस्तार के साथ पूछा और कागज़ पर नोट कर लिया। तिलोत्तमा थोड़ी देर में उठ बैठी। जब कमरे में फिर रोशनी हुई तो माया का मुरझाया हुआ चेहरा विजय की प्रसन्नता से चमक रहा था। उसके शरीर में एक नया जोश लहरें मार रहा था कि जैसे प्यास से मरते हुए मुसाफिर को पानी मिल गया हो। उसी रात को माया ने लाहौर से शाहजहांपुर आने का इरादा किया। रात का वक्त था। पंजाब मेल बड़ी तेज़ी से अंधेरे को चीरती हुई चली जा रही थी। माया एक सेकंड क्लास के कमरे में बैठी सोच रही थी कि शाहजहांपुर में कहाँ ठहरेगी, कैसे ईश्वरदास का मकान तलाश करेगी और कैसे उससे खून का बदला लेगी। उसके बगल में तिलोत्तमा बेखबर सो रही थी। सामने ऊपर के बर्थ पर एक आदमी नींद में गाफिल पड़ा हुआ था। एकाएक गाड़ी का कमरा खुला और दो आदमी कोट और पतलून पहने हुए कमरे में दाखिल हुए। दोनों अंग्रेज थे। एक माया की एक तरफ बैठा और दूसरा दूसरी तरफ। माया सिमट कर बैठ गई। इन आदमियों का यूं बैठना उसे बहुत बुरा मालूम हुआ। वो कहना चाहती थी, आप लोग दूसरी तरफ बैठें, पर वही औरत जो खून का बदला लेने जा रही थी, सामने ये खतरा देखकर कांप उठी। वो दोनों शैतान उसे सिमटते देखकर और भी करीब आ गए। माया अब वहां बैठी न रह सकी। वो उठकर दूसरे बर्थ पर जाना चाहती थी कि उनमें से एक ने उसका हाथ पकड़ लिया। माया ने जोर से हाथ छुड़ाने की कोशिश करके कहा, तुम्हारी शामत तो नहीं आई है, छोड़ दो मेरा हाथ, सुअर। इस पर दूसरे आदमी ने उठकर माया को सीने से लिपटा लिया और लड़खड़ाती हुई जबान से बोला, वेल, हम तुमका बहुत सा रुपया देगा। माया ने उसे सारी ताकत से ढकेलने की कोशिश करते हुए कहा, हट जा हरामजादे, वरना अभी तेरा सर तोड़ दूंगी। दूसरा आदमी भी उठ खड़ा हुआ और दोनों मिलकर माया को बर्थ पर लिटाने की कोशिश करने लगे। एकाएक ये खटपट सुनकर ऊपर के बर्थ पर सोया हुआ आदमी चौंका और उन बदमाशों की हरकत देखकर ऊपर से कूद पड़ा। दोनों गोरे उसे देखकर माया को छोड़कर उसकी तरफ झपटे और उसे घूंसे मारने लगे। दोनों उस पर ताबड़तोड़ हमला कर रहे थे और वो हाथों से अपने को बचा रहा था। उसे बार करने का कोई मौका न मिलता था। एकाएक उसने उचक कर अपने बिस्तर में से एक छुरा निकाल लिया और आस्तीनें समेट कर बोला, तुम दोनों अगर अभी बाहर न चले गए तो मैं एक को भी जीता न छोड़ूंगा। दोनों गोरे छुरा देखकर डरे, मगर वो भी निहत्थे न थे। एक ने जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया और उसकी नली उस आदमी की तरफ करके बोला, निकल जाओ रैस्कल।
माया थर-थर कांप रही थी कि न जाने क्या आफत आने वाली है। मगर खतरा हमारी छिपी हुई हिम्मतों की कुंजी है। खतरे में पड़कर हम भय की सीमाओं से आगे बढ़ जाते हैं और कुछ कर गुजरते हैं जिस पर हमें खुद हैरत होती है। वही माया जो अब तक थर-थर कांप रही थी, बिल्ली की तरह कूदकर उस गोरे की तरफ लपकी और उसके हाथ से रिवॉल्वर छीनकर गाड़ी के नीचे फेंक दिया। गोरे ने खिसियाकर माया को दांत काटना चाहा, मगर माया ने जल्दी से हाथ खींच लिया और खतरे की जंजीर के पास जाकर उसे जोर से खींचा। दूसरा गोरा अब तक किनारे खड़ा था। उसके पास कोई हथियार न था, इसलिए वो छुरी के सामने न आना चाहता था। जब उसने देखा कि माया ने जंजीर खींच ली तो भीतर का दरवाज़ा खोलकर वो भागा। उसका साथी भी उसके पीछे पीछे भागा। चलते चलते छुरे वाले आदमी ने उसे इतनी जोर से धक्का दिया कि वो मुंह के बल गिर पड़ा। फिर तो उसने इतनी ठोकरें, इतनी लातें और इतने घूंसे जमाए कि उसके मुंह से खून निकल पड़ा। इतने में गाड़ी रुक गई और गार्ड लालटेन लिए आता हुआ दिखाई दिया। मगर वो दोनों शैतान गाड़ी को रुकते देखकर बेतहाशा नीचे कूद पड़े और उस अंधेरे में न जाने कहाँ खो गए। गार्ड ने भी ज़्यादा छानबीन न की और करता भी तो उस अंधेरे में पता लगाना मुश्किल था। दोनों तरफ खड्डे थे, शायद किसी नदी के पास थी। वहाँ दो क्या दो सौ आदमी उस वक्त बड़ी आसानी से छिप सकते थे। दस मिनट तक गाड़ी खड़ी रही, फिर चल पड़ी। माया ने मुक्ति की सांस लेकर कहा, अगर आज आप ना होते तो ईश्वर ही जाने मेरा क्या हाल होता। आपके कहीं चोट तो नहीं आई? उस आदमी ने छुरे को जेब में रखते हुए कहा, बिल्कुल नहीं, मैं ऐसा बेसुध सोया हुआ था कि उन बदमाशों के आने की खबर ही ना हुई, वरना मैं उन्हें अंदर पांव भी ना रखने देता। अगले स्टेशन पर रिपोर्ट करूंगा। माया बोली, जी नहीं, खाम खां की बदनामी और परेशानी होगी, रिपोर्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं। ईश्वर ने आज मेरी आबरू रख ली। मेरा कलेजा तो अभी तक धड़क रहा है। आप कहाँ तक चलेंगे? मुझे शाहजहाँपुर जाना है। वहीं तक तो मुझे भी जाना है। शुभ नाम क्या है आपका? कम से कम अपने उपकारक के नाम से तो परिचित हो जाऊं। मुझे तो ईश्वरदास कहते हैं। माया का कलेजा धक से हो गया। जरूर ये वही खूनी है, इसकी शक्ल सूरत भी वही है जो उसे बतलाई गई थी। उसने डरते डरते पूछा, आपका मकान किस मोहल्ले में है? मोहल्ले का नाम सुनकर माया का दिल और बैठ गया। उसने खिड़की से सिर बाहर निकालकर एक लंबी सांस ली। हाय, खूनी मिला भी तो इस हालत में जब वो उसके एहसान के बोझ से दबी हुई है। क्या उस आदमी को वो खंजर का निशाना बना सकती है जिसने बगैर किसी परिचय के सिर्फ हमदर्दी के जोश में ऐसे गाढ़े वक्त में उसकी मदद की, जान पर खेल गया? वो एक अजीब उलझन में पड़ गई थी। उसने उसके चेहरे की तरफ देखा, शराफत झलक रही थी। ऐसा आदमी खून कर सकता है, इसमें उसे संदेह था।
ईश्वरदास ने पूछा, आप लाहौर से आ रही हैं ना? शाहजहाँपुर में कहाँ जाइएगा? अभी तो कहीं धर्मशाला में ठहरूंगी, मकान का इंतजाम करना है। ईश्वरदास ने ताज्जुब से पूछा, तो आप किसी दोस्त या रिश्तेदार के यहाँ नहीं जा रही हैं? कोई ना कोई मिल ही जाएगा। यूँ आपका असली मकान कहाँ है? असली मकान पहले लखनऊ में था, अब कहीं नहीं है, मैं बेवा हूँ। ईश्वरदास ने शाहजहाँपुर में माया के लिए एक अच्छा मकान तय कर दिया, एक नौकर भी रख दिया। दिन में कई बार हालचाल पूछने आता। माया कितना ही चाहती थी कि उसके एहसान ना ले, उससे घनिष्ठता पैदा ना करे, मगर वो इतना नेक, इतना बामुरौबत और शरीफ था कि माया मजबूर हो जाती थी। एक दिन वो कई गमले और फर्नीचर लेकर आया। कई खूबसूरत तस्वीरें भी थीं। माया ने त्योरियां चढ़ा कर कहा, मुझे साज सामान की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, आप नाहक तकलीफ़ करते हैं। ईश्वरदास ने इस तरह लज्जित होकर कहा जैसे उससे कोई भूल हो गई हो। बोला, मेरे घर में ये चीज़ें बेकार पड़ी थीं, लाकर रख दी। मैं इन टिमटाम की चीज़ों का गुलाम नहीं बनना चाहती। माया बोली। ईश्वरदास ने डरते डरते कहा, अगर आपको नागवार हो तो उठवा ले जाऊं। माया ने देखा कि उसकी आंखें भर आई हैं। मजबूर होकर बोली, अब आप ले आए हैं तो रहने दीजिए, मगर आगे से कोई ऐसी चीज़ न लाइएगा। एक दिन माया का नौकर न आया। माया ने आठ नौ बजे तक उसकी राह देखी। जब वो न आया तो उसने झूठे बर्तन मांजना शुरू किया। उसे अपने हाथ से कभी चौका बर्तन करने का संयोग न हुआ था। बार बार अपनी हालत पर रोना आता था। एक दिन वो था कि उसके घर में नौकरों की एक पलटन थी। आज उसे अपने हाथों से बर्तन मांजने पड़ रहे हैं। तिलोत्तमा दौड़ दौड़कर बड़े जोश से काम कर रही थी। उसे कोई फिक्र न थी। अपने हाथों से काम करने का, अपने को उपयोगी साबित करने का ऐसा अच्छा मौका पाकर उसकी खुशी की सीमा न रही। इतने में ईश्वरदास आकर खड़ा हो गया और माया को बर्तन मांजते देखकर बोला, ये आप क्या कर रही हैं? रहने दीजिए, मैं अभी एक आदमी को बुलवाए लाता हूँ। आपने मुझे खबर क्यों न दी? राम राम, उठ जाइए वहाँ से। माया ने लापरवाही से कहा, कोई ज़रूरत नहीं, आप तकलीफ़ न कीजिए, मैं अभी मांज लेती हूँ। इसकी ज़रूरत भी क्या, मैं एक मिनट में आता हूँ। नहीं, आप किसी को न लाइए, मैं इतने बर्तन आसानी से धो लूँगी। अच्छा तो लाइए, मैं कुछ मदद करूँ। ये कहकर उसने डोल उठा लिया और बाहर से पानी लेने दौड़ा। पानी लाकर उसने मजे हुए बर्तनों को धोना शुरू किया। माया ने उसके हाथ से बर्तन छीनने की कोशिश करके कहा, आप मुझे क्यों शर्मिंदा करते हैं? रहने दीजिए, मैं अभी साफ किए देती हूँ। आप मुझे शर्मिंदा करती हैं या मैं आपको शर्मिंदा कर रहा हूँ? आप यहाँ मुसाफिर हैं, मैं यहाँ का रहने वाला हूँ। मेरा धर्म है कि आपकी सेवा करूँ। आपने एक ज़्यादती तो ये की कि मुझे ज़रा भी खबर न दी, अब दूसरी ज़्यादती ये कर रही हैं जो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता।
ईश्वरदास ने जरा देर में सारे बर्तन साफ करके रख दिए। ऐसा मालूम होता था कि वो ऐसे कामों का आदी है। बर्तन धोकर उसने सारे बर्तन पानी से भर दिए और तब माथे से पसीना पोंछता हुआ बोला, बाजार से कोई चीज़ लानी हो तो बतला दीजिए, अभी ला दूं। माया बोली, जी नहीं, माफ़ कीजिए, आप अपने घर का रास्ता लीजिए। ईश्वरदास बोला, तिलोत्तमा आओ आज तुम्हें सैर करा लाएं। माया, जी नहीं, रहने दीजिए, इस वक्त सैर करने नहीं जाती। माया ने ये शब्द इतने रूखेपन से कहे कि ईश्वरदास का मुंह उतर गया। उसने दोबारा कुछ न कहा, चुपके से चला गया। उसके जाने के बाद माया ने सोचा, मैंने उसके साथ कितनी बेमुरब्बती की। रेलगाड़ी की उस दुखद घटना के बाद उसके दिल में बराबर प्रतिशोध और मनुष्यता में लड़ाई छिड़ी हुई थी। अगर ईश्वरदास उस मौके पर स्वर्ग के एक दूत की तरह न आया होता तो आज उसकी क्या हालत होती। ये ख्याल करके उसके रोएं खड़े हो जाते थे और ईश्वरदास के लिए उसके दिल की गहराइयों से कृतज्ञता के शब्द निकलते थे। क्या अपने ऊपर इतना बड़ा एहसान करने वाले के खून से अपने हाथ रंग पाएगी? लेकिन उसी के हाथों से तो उसे ये मनहूस दिन देखना पड़ा। उसी के कारण तो उसने रेल का वो सफ़र किया था, वरना वो अकेले बिना किसी दोस्त या मददगार के सफ़र ही क्यों करती। उसी के कारण तो आज वो वैधव्य की विपत्तियां झेल रही है और सारी उम्र झेलेगी। इन बातों का ख्याल करके उसकी आंखें लाल हो जाती, मुंह से एक गर्म आह निकल जाती और जी चाहता इसी वक्त कटार लेकर चल पड़े और उसका काम तमाम कर दे। आज माया ने अंतिम निश्चय कर लिया। उसने ईश्वरदास की दावत की थी, यही उसकी आखिरी दावत होगी। ईश्वरदास ने उस पर एहसान जरूर किए हैं, लेकिन दुनिया में कोई एहसान, कोई नेकी उस शोक के दाग को मिटा नहीं सकती। रात के नौ बजे ईश्वरदास आया तो माया ने अपनी वाणी में प्रेम का आवेग भरकर कहा, बैठिए, आपके लिए गरम गरम पूड़ियाँ निकाल दूँ। ईश्वरदास, क्या अभी तक आप मेरे इंतजार में बैठी हुई हैं? नाहक गर्मी में परेशान हुई। माया ने थाली परोसकर उसके सामने रखते हुए कहा, मैं खाना पकाना नहीं जानती, अगर कोई चीज़ अच्छी न लगे तो माफ़ कीजिएगा। ईश्वरदास ने खूब तारीफ करके एक एक चीज़ खाई। ऐसी स्वादिष्ट चीज़ें उसने अपनी उम्र में कभी न खाई थीं। आप तो कहती थी मैं खाना पकाना नहीं जानती, तो क्या मैं गलत कहती थी? बिल्कुल गलत, आपने खुद अपनी गलती साबित कर दी। ऐसे खस्ते खाने मैंने ज़िंदगी में कभी ना खाए थे। आप मुझे बनाते हैं, अच्छा साहब बना लीजिए। नहीं, मैं बनाता नहीं, बिल्कुल सच कहता हूँ। किस किस चीज़ की तारीफ़ करूँ? चाहता हूँ कि कोई ऐब निकालूं, लेकिन सूझता ही नहीं। अब की मैं अपने दोस्तों की दावत करूँगा तो आपको एक दिन तकलीफ़ ज़रूर दूंगा। हाँ, शौक से कीजिए, मैं हाजिर हूँ।
खाते खाते दस बज गए। तिलोत्तमा सो गई थी। गली में भी सन्नाटा हो गया। ईश्वरदास चलने को तैयार हुआ तो माया बोली, क्या आप चले जाएंगे? क्यों ना आज यहीं सो रहिए, मुझे कुछ डर लग रहा है। आप बाहर के कमरे में सो रहिएगा, मैं अंदर आंगन में सो रहूंगी। ईश्वरदास ने क्षण भर सोच कर कहा, अच्छी बात है, आपने पहले कभी ना कहा कि आपको इस घर में डर लगता है, वरना मैं किसी भरोसे की बुढ़ी औरत को रात को सोने के लिए ठीक कर देता। ईश्वरदास ने तो कमरे में आसन जमाया, माया अंदर खाना खाने गई, लेकिन आज उसके गले के नीचे एक और भी ना उतर सका। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। दिल पर एक डर सा छाया हुआ था। ईश्वरदास कहीं जाग पड़ा तो उसे उस वक्त कितनी शर्मिंदगी होगी। माया ने कटार को खूब तेज कर रखा था। आज दिन भर उसे हाथ में लेकर अभ्यास भी किया था। वो इस पर इस तरह बार करेगी कि खाली ही ना जाए। अगर ईश्वरदास जाग ही पड़ा तो जानलेवा घाव लगेगा। जब आधी रात हो गई और ईश्वरदास के खर्राटों की आवाज़ें कानों में आने लगीं तो माया कटार लेकर उठी, पर उसका सारा शरीर कांप रहा था। भय और संकल्प, आकर्षण और घृणा एक साथ कभी उसे एक कदम आगे बढ़ा देती, कभी पीछे हटा देती। ऐसा मालूम होता था कि जैसे सारा मकान, सारा आसमान चक्कर खा रहा है। कमरे की हर एक चीज़ घूमती हुई नजर आ रही थी। मगर एक क्षण में ये बेचैनी दूर हो गई और दिल पर डर छा गया। वो दबे पांव ईश्वरदास के कमरे तक आई। फिर उसके कदम वहीं जम गए। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। आहा, मैं कितनी कमज़ोर हूँ। जिस आदमी ने मेरा सर्वनाश कर दिया, मेरी हरी भरी खेती उजाड़ दी, मेरे लहलहाते हुए उपवन को वीरान कर दिया, मुझे हमेशा के लिए आग के जलते हुए कुंडों में डाल दिया, उससे मैं खून का बदला भी नहीं ले सकती। वो मेरी ही बहनें थीं जो तलवार और बंदूक लेकर मैदान में लड़ती थीं, दहकती हुई चिता में हंसते हंसते बैठ जाती थीं। उसे उस वक्त ऐसा मालूम हुआ कि मिस्टर व्यास सामने खड़े हैं और उसे आगे बढ़ने की प्रेरणा कर रहे हैं। कह रहे हैं, क्या तुम मेरे खून का बदला न लोगी? मेरी आत्मा प्रतिशोध के लिए तड़प रही है, क्या उसे हमेशा हमेशा यूं ही तड़पाती रहोगी? क्या यही वफा की शर्त थी? इन विचारों ने माया की भावनाओं को भड़का दिया। उसकी आंखें खून की तरह लाल हो उठी, होंठ दांतों के नीचे दब गए और कटार के हत्थे पर मुट्ठी बन गई। एक उन्माद सा छा गया। उसने कमरे के अंदर पैर रखा, मगर ईश्वरदास की आंखें खुल गई थीं। कमरे में लालटेन की मध्यम रोशनी थी। माया की आहट पाकर वो चौंका और सिर उठाकर देखा तो खून सर्द हो गया। माया प्रलय की मूर्ति बनी हाथ में नंगी कटार लिए उसकी तरफ चली आ रही थी।
वो चारपाई से उठकर खड़ा हो गया और घबरा कर बोला, क्या है बहन, ये कटार लिए क्यों खड़ी हो? माया ने कहा, ये कटार तुम्हारे खून की प्यासी है, क्योंकि तुमने मेरे पति का खून किया है। ईश्वरदास का चेहरा पीला पड़ गया, बोला, मैंने? हाँ तुमने, तुम्ही ने लाहौर में मेरे पति की हत्या की जब वे एक मुकदमे की पैरवी करने गए थे। क्या तुम इससे इनकार कर सकते हो? मेरे पति की आत्मा ने खुद तुम्हारा नाम पता बतलाया है। तो तुम मिस्टर व्यास की बीवी हो? हाँ, मैं उनकी बदनसीब बीवी हूँ और तुम मेरा सुहाग लूटने वाले हो। गो तुमने मेरे ऊपर एहसान किए हैं, लेकिन एहसानों से मेरे दिल की आग नहीं बुझ सकती, वो तुम्हारी खून से ही बुझेगी। ईश्वरदास ने माया की ओर याचना भरी आंखों से देखकर कहा, अगर आपका यही फैसला है तो लीजिए, ये सर हाजिर है। अगर मेरे खून से आपके दिल की आग बुझ जाए तो मैं खुद उसे आपके कदमों पर गिरा दूं, लेकिन जिस तरह आप मेरे खून से अपने तलवार की प्यास बुझाना अपना धर्म समझती हैं, उसी तरह मैंने भी मिस्टर व्यास को कत्ल करना अपना धर्म समझा था। आपको मालूम है, वो एक राजनीतिक मुकदमे की पैरवी करने लाहौर गए थे, लेकिन मिस्टर व्यास ने जिस तरह अपनी ऊंची कानूनी लियाकत का इस्तेमाल किया, पुलिस को झूठी शहादतों के तैयार करने में जिस तरह मदद की, जिस बेरहमी और बेदर्दी से बेकस और बेगुनाह लोगों को तबाह किया, उसे मैं सह न सकता था। उन दिनों अदालत में तमाशाइयों की बेइंतहा भीड़ रहती थी। सभी अदालत में मिस्टर व्यास को कोसते हुए जाते थे। मैं तो मुकदमे की हकीकत को जानता था, इसलिए मेरी अंतरात्मा सिर्फ कोसने और गालियां देने से शांत न हो सकती थी। मैं आपसे क्या कहूँ, मिस्टर व्यास ने आंखें खोलकर और समझकर झूठ को सच साबित किया और कितने ही घरानों को बेचिराग कर दिया। आज कितनी माएँ अपने बेटों के लिए खून के आंसू रो रही हैं, कितनी ही औरतें रंडापे की आग में जल रही हैं। पुलिस से कितनी ही ज़्यादतियाँ करे हम परवाह नहीं करते। पुलिस से हम इसके सिवा और उम्मीद ही क्या रखते हैं। उसमें ज़्यादातर जाहिल शोहदे लुच्चे भरे हुए हैं। सरकार ने इस महकमे को कायम ही इसलिए किया है कि वो रियाया को तंग करे, मगर वकीलों से हम इंसाफ की उम्मीद रखते हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं। वे उच्च कोटि के पढ़े लिखे सजग लोग होते हैं। जब ऐसे आदमियों को हम पुलिस के हाथों की कठपुतली बना हुआ देखते हैं तो हमारे क्रोध की सीमा नहीं रहती। मैं मिस्टर व्यास का प्रशंसक था, लेकिन जब मैंने उन्हें बेगुनाह मुजरिमों से जबरन जुर्म का इकबाल कराते देखा तो मुझे उनसे नफरत हो गई। गरीब मजलूम रात दिन भर उल्टे लटकाए जाते थे, सिर्फ इसलिए कि वो अपना जुर्म जो उन्होंने कभी नहीं किया था उसे इकबाल कर लें। उनकी नाक में लाल मिर्च का धुआं डाला जाता था। मिस्टर व्यास ये सारी ज़्यादतियाँ सिर्फ अपनी आंखों से देखते ही नहीं थे, बल्कि उन्हीं के इशारे पर वो की जाती थीं। माया के चेहरे की कठोरता जाती रही, उसकी जगह जायज गुस्से की गर्मी पैदा हुई। बोली, इसका आपके पास कोई सबूत है कि उन्होंने मुलजिमों पर ऐसी सख्तियां की?
ये सारी बातें आमतौर पर मशहूर थीं। लाहौर का बच्चा बच्चा जानता है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखी। इसके सिवा मैं और क्या सबूत दे सकता हूँ? उन बेचारों का बस इतना कसूर था कि वो हिंदुस्तान के सच्चे दोस्त थे। अपना सारा वक्त प्रजा की शिक्षा और सेवा में खर्च करते थे, भूखे रहते थे, प्रजा पर पुलिस हुक्काम की सख्तियां न होने देते थे। यही उनका गुनाह था और इसी गुनाह की सज़ा दिलाने में मिस्टर व्यास पुलिस के दाहिने हाथ बने हुए थे। माया के हाथ से खंजर गिर पड़ा। उसकी आंखों में आंसू भर आए। बोली, मुझे ना मालूम था कि वे ऐसी हरकतें भी कर सकते हैं। ईश्वरदास ने कहा, ये न समझिए कि मैं आपकी तलवार से डरकर वकील साहब पर झूठे इल्ज़ाम लगा रहा हूँ। मैंने कभी ज़िंदगी की परवाह नहीं की। मेरे लिए कौन रोने वाला बैठा हुआ है जिसके लिए ज़िंदगी की परवाह करूँ? अगर आप वो समझती हैं कि मैंने अनुचित हत्या की है तो आप इस तलवार को उठाकर इस ज़िंदगी का ख़ात्मा कर दीजिए, मैं ज़रा भी ना झिझकूँगा। अगर आप तलवार ना उठा सकें तो पुलिस को खबर कर दीजिए, वो बड़ी आसानी से मुझे दुनिया से रुखसत कर सकती है। सबूत मिल जाना मुश्किल ना होगा। मैं खुद पुलिस के सामने जुर्म का इकबाल कर लेता, मगर मैं इसे जुर्म नहीं समझता। अगर एक जान से सैकड़ों जानें बच जाएं तो वो खून नहीं है। मैं सिर्फ इसलिए ज़िंदा रहना चाहता हूँ कि शायद किसी ऐसे ही मौके पर मेरी फिर ज़रूरत पड़े। माया ने रोते हुए कहा, अगर तुम्हारा बयान सही है तो मैं अपना खून माफ़ करती हूँ। तुमने सही किया या गलत, इसका फैसला ईश्वर करेगा। तुमसे मेरी प्रार्थना है कि मेरे पति के हाथों जो घर तबाह हुए हैं उनका मुझे पता बतला दो, शायद मैं उनकी कुछ सेवा कर सकूं। तो दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद की कहानी प्रतिशोध। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। कहानी को एक लाइक ज़रूर कर देना। ऐसी ही और मनोहर कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली किसी नई कहानी के साथ।